हे गाइस, स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज की वीडियो में सीखने वाले फेसबुक पर ग्रुप कैसे बनाएं। अगर आपने फेसबुक पर ग्रुप बनाना चाहते हैं या न्यू ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। जैसे कि आपने इंस्टाग्राम पर या अपने व्हाट्सएप पर अपना ग्रुप बनाकर एक मैसेज को एक साथ कई फ्रेंडों के पास शेयर करना चाहते हैं, उसी प्रकार आपने फेसबुक पर भी अपना ग्रुप बनाना चाहते हैं या क्रिएट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए गाइस, वीडियो शुरू करते हैं।
हे गाइस, स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज की वीडियो में सीखने वाले हैं फेसबुक के बारे में। अगर आपने फेसबुक अकाउंट पर न्यू ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं या न्यू ग्रुप बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले फेसबुक को ओपन करना है। जैसे आपने फेसबुक को ओपन करेंगे उसके बाद आपको ऊपर एक मैसेज का आइकन होगा, आप मैसेज वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ एक एडिट का आइकन होगा, आपको सिंपली एडिट वाले आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ create a new group chat का एक ऑप्शन आ जाएगा। आपको क्या करना है, आपको create a new group chat पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके फेसबुक अकाउंट पर जितने भी फ्रेंड ऐड होंगे वो यहाँ सारे शो करेंगे। यानी आपको कितने लोगों का ग्रुप बनाना है, दो का, चार, छः, आठ, दस, जितने भी लोगों का ग्रुप बनाना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी, ऐड कर लेंगे। यानी फिलहाल मेरे जो फेसबुक अकाउंट पर दो ही फ्रेंड ऐड हैं तो मैं आपको दो का ग्रुप बना के दिखाता हूं। तो मैं आप यहां से इस तरीके से ऐड कर, यानी यहां से आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ ऑप्शन आ जाएगा नेम योर न्यू चैट, यानी आप जो ग्रुप बना रहे हैं उसका नेम क्या रखना चाहते हैं, यानी आप जो नेम देना चाहते हैं अपने ग्रुप का यहाँ से दे सकते हैं, ग्रुप नेम। तो इस तरीके से आपको अपने ग्रुप का कोई भी नाम ए वी सी, इस तरीके ए बी सी मैंने अपना ग्रुप का नाम दे दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक कर दें उसके बाद आपका जो ग्रुप है वो बन चुका है। अब गाइस आप देख सकते हैं ऑप्शन आ चुका है एक ऐड का, नेम का और मेंबर का। यानी कि अगर आप अपने ग्रुप में और लोगों को ऐड करना चाहते हैं, अपने और फ्रेंडों को ऐड करना चाहते हैं तो ऐड पर क्लिक करेंगे और आप अपने यहाँ से अपने जितने फ्रेंड को ऐड करना चाहेंगे, जोड़ना चाहेंगे, यहाँ से जोड़ सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है नेम। अगर आप अपने ग्रुप का नाम चेंज करना चाहते हैं तो नेम पर क्लिक करेंगे और ग्रुप का नाम चेंज कर सकते हैं। यहाँ लिखा है मेंबर। अगर आप ये चेक करना है कि आपके ग्रुप में कितने मेंबर हैं तो आप मेंबर पर क्लिक करेंगे, वहाँ इस तरीके से आप अपने चेक कर लेंगे कि देखिए मेरे सिर्फ मैंने अपने दो मेंबर को ऐड किया है, अपने फ्रेंड को ऐड किया, वो यहाँ दोनों शो कर रहे हैं। आप यहाँ से आप ये भी चेक कर सकते हैं कि ये ग्रुप किसने बनाया है, यानी एडमिन इसमें कौन है। तो इस तरीके से आप अपने न्यू ग्रुप को क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको अपने ग्रुप में कुछ फोटो प्रोफाइल चेंज करनी है, यानी आप अपने ग्रुप की प्रोफाइल चेंज करना चाहते हैं या नेम चेंज करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं, अपने ग्रुप को हटाना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है।
यहाँ ऑप्शन आ जाएगा चेंज ग्रुप फोटो। अगर आप अपने ग्रुप की फोटो चेंज करना चाहते हैं तो क्लिक करके अपने ग्रुप की फोटो चेंज कर देंगे। दूसरा ऑप्शन होगा यहाँ चेंज नेम। अगर आप अपने ग्रुप का नाम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से नाम पर क्लिक करेंगे और अपना ग्रुप का नाम चेंज कर देंगे। तीसरा ऑप्शन होगा डिलीट कॉन्वर्सेशन। तो गाइस अगर आप अपने ग्रुप को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको सिर्फ नाम चेंज करके और डिलीट करके दिखाऊंगा। तो गाइस मैं आप नाम पर क्लिक किया और यहाँ से अगर आपको ए बी सी डी रखना, डी भी बढ़ाना तो यहाँ से डी करके और यहाँ से सेव कर देंगे तो आपका ग्रुप का नाम ए बी सी डी हो जाएगा। अगर आपको इसको डिलीट करना है तो आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, डिलीट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो गाइस आपका जो ग्रुप है वो डिलीट हो जाएगा। तो बस इस तरीके से आपने फेसबुक अकाउंट पर न्यू ग्रुप बना सकते हैं और उसे हटा भी सकते हैं, यानी उसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो गाइस मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए। अगर आपको न्यू ग्रुप क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे, अगर आपको डिलीट करना है तो कैसे करेंगे। तो गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।